हेलो फ्रेंड्स, मैं Umesh Sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो काफ़ी स्पेशल है क्योंकि आज की वीडियो में निफ्टी बैंक निफ्टी के हम आपको कुछ लेवल्स देना चाहेंगे। साथ साथ हमने आपको जो आज आई सी आई सी आई बैंक में ट्रेड कराया था, यानी कि आई सी आई सी आई बैंक आज हमने आपको जो टॉप पे शॉर्ट कराया था आठ सौ तिरासी रुपये पचास पैसे पे शॉर्ट करा के आठ सौ सतहत्तर रुपये पे जो हमने आपको इंटरडे में प्रॉफिट बुक कराया था उसके बारे में भी आपको बताना चाहेंगे। बाकी ओवरऑल मार्केट कैसा रहेगा, किस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हैं और कैसे मार्केट में नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में ट्रेड करके मुनाफा कर सकते हैं, उसकी इन्फॉर्मेशन आज की वीडियो में देना चाहेंगे। तो वीडियो आज की काफ़ी स्पेशल है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखेगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब चलते हैं डायरेक्टली स्क्रीन पे।
तो आज के हम निफ्टी के चार्ट पे और आप देखेंगे निफ्टी जो है आज की जो क्लोजिंग निफ्टी ने करी है, मैं एग्जैक्टली आपको बताना चाहूंगा वो है सत्रह हज़ार नौ सौ छप्पन की। मैं इसमें आपको अवर्ली का चार्ट भी दिखाना चाहूंगा। और आज मॉर्निंग में ही हमने आपको कुछ मैसेजेस किए थे, इसके लिए हम आपके अपने टेलीग्राम चैनल पे लेके जाएंगे। तो मॉर्निंग में हमने एक मैसेज आपको करा था और वो मैसेज क्या है वो मैं आपको क्लैरिटी के साथ आपको दिखाना चाहूँगा। ये मैसेज है दोस्तों, इसको आप समझ सकते हैं। और इस मैसेज में हमने आपको स्पेशली बोल दिया था कि भाई यहाँ पे आ, लिखा था कि पॉजिटिव कुछ वॉल्यूम्स है निफ्टी में, so kindly don't make unnecessary selling without any pattern. Specially हमने मॉर्निंग में मैसेज ये करा था और बताया था कि भाई तेजी रहेगी। बट उसके बाद हुआ क्या कि मार्केट जो है, अगर मार्केट की हम बात करें, मार्केट में उसके बाद कुछ पैटर्न्स दिखाई दिए थे। अब वो पैटर्न्स क्या थे उसके बारे में थोड़ा सा चर्चा करना चाहेंगे। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो आज आई सी आई सी आई बैंक भी कंसोलिडेट हुआ और हमने आपको एट एटी थ्री पे बोला शॉर्ट करने के लिए। यहाँ पे देखेंगे ट्रिपल टॉप पैटर्न बना था। और अगर हम निफ्टी की बात करें तो निफ्टी भी आज सत्रह हज़ार नौ सौ सात रुपये आठ रुपये के आसपास कंसोलिडेट हुआ था, यानी कि हल्का फुल्का स्विंग आज देखने को मिला था। उसके बाद निफ्टी में जो लो बना सत्रह आठ सौ पचास के आसपास देखने को मिला था। तो हमने आपको आज टॉप पे आ, हमने आपको आई सी आई सी आई बैंक और निफ्टी को शॉर्ट कराया था, इंट्राडे में शॉर्ट कर सकते हैं। वहां से निफ्टी में पचास पॉइंट्स मिले। और अगर हम बात करें तो हमें अगर मैं बताना चाहूँ आपको तो हमें इसके साथ साथ आई सी आई सी आई बैंक में भी सिक्स टू सेवन पॉइंट्स हमें देखने को मिले थे। तो यहाँ पे पचास पॉइंट्स यानी कि हमने आपको बोला था कंसोलिडेट हुआ है, उसके बाद निफ्टी जो है पचास पॉइंट्स की गिरावट इसमें देखने को मिली थी। और आपको बताना चाहूंगा निफ्टी का जो लो बना था उसके बाद वो बना था सत्रह हज़ार आठ सौ पचास के आसपास। तो हमें fifty to sixty point sixty points हमें इंट्राडे में हमें निफ्टी में मिले थे। तो इंट्राडे में अगर आप देखेंगे तो सिक्सटी पॉइंट्स कम नहीं होते। बट ओवरऑल मार्केट क्या था, ओवरऑल मार्केट यहाँ पे बुलिश था, क्योंकि मॉर्निंग में ही हमने मैसेज करा था कि निफ्टी में पॉजिटिव क्या है, वॉल्यूम्स हैं। और इसके कुछ और भी रीजन है, वो मैं आपको क्या है स्क्रीन पे समझाना चाहूंगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, डायरेक्टली जाएंगे चार्ट पे, क्योंकि हम जो भी चीजें सीखेंगे चार्ट पे सीखेंगे। अगर क्योंकि हम स्विमिंग सीखते हैं तो कहाँ पे सीखते हैं, पूल पे सीखते हैं, तो हमें टेक्निकल सीखना पड़ेगा तो चार्ट पे सीखना पड़ेगा। तो वहां पे मैं इसका वीकली चार्ट आपको दिखाना चाहूंगा। वीकली चार्ट्स पे अगर आप देखेंगे तो वॉल्यूम्स लगातार बढ़ते जा रहे हैं। ये हर टाइम फ्रेम की बात कर रहा हूँ। और आपको पता ही है, ऑलरेडी हमने पहले बताया है कि भैया इसमें निफ्टी में ब्रेकआउट्स भी देखने को मिला है, और ये ब्रेकआउट्स बहुत जबरदस्त ब्रेकआउट है। और ये जो ब्रेकआउट है ये फ्लैग का ब्रेकआउट है। ये किसका ब्रेकआउट है, फ्लैग का ब्रेकआउट है। फ्लैग बना हुआ है वीकली चार्ट पे, और ये रुकने वाला नहीं है भाई साहब। अगर आपको लग रहा है कि ये रुक जाएगा, ऐसा नहीं है। और इसका जो टारगेट है, अगर मैं बताना चाहूँ आपको निफ्टी का जो टारगेट है, और काफ़ी लोग मेरे से पूछ रहे हैं कि भाई निफ्टी का टारगेट अगला क्या हो सकता है, क्योंकि इतने पॉजिटिव वॉल्यूम्स हैं इसमें, और निफ्टी क्या रुकेगा या नहीं रुकेगा। तो कहना चाहूँगा निफ्टी का जो टारगेट है मैं आपको यहाँ पे लिख देता हूँ और इसको बिल्कुल समझ के चलिएगा। और जब निफ्टी सत्रह हजार, माफ कीजिएगा पंद्रह आठ सौ था, तब से हमें ये टारगेट देना है। सोलह तीन सौ के ऊपर भी ये टारगेट दिया था, सत्रह तीन सौ का ब्रेकआउट आया था तब भी टारगेट दिया था, वो था पहला अठारह हजार एक सौ। इस पे हमें काफी ज्यादा नेगेटिव कमेंट भी मिले थे कि भाई तुम तो अठारह एक सौ का टारगेट दे रहे हो, मार्केट में तो निफ्टी का टारगेट पांच हजार रुपये आ रहा है, कोई दस हजार रुपये निफ्टी बोल रहा था कुछ दिन पहले जब गिरावट आई थी। और वो सब एनालिसिस बकवास थी, हमने आपको पहले ही बोला था भाई निफ्टी बुलिश है, क्योंकि देखो उसमें रिटेल्स जो है, रिटेलर को कहीं ना कहीं सेलिंग करानी जरूरी थी अगर ऑपरेटर को माल खरीदना था, तो इस वजह से ये टारगेट ज्यादातर मार्केट में आ रहे थे। और हमने पहले ही बोला था भाई ये सब बकवास है, कुछ नहीं है, मार्केट में तेजी है, और इसलिए हम आपको लगातार पंद्रह हजार तीन सौ पे बोल रहे थे खरीदो। इसके बाद हमने आपको बोला जी सोलह तीन सौ पे खरीदने के लिए लेवल्स पे लेवल्स दिए जाते हैं। इसके बाद हमने सोलह आठ सौ का लेवल दिया था, उसको आप देख सकते हैं। फिर सत्रह तीन सौ पे दिया था, और एक ही हमारा टारगेट था जो निकल के आ रहा था इन सारे कंक्लूजन्स का, वो था अठारह एक सौ। और आप देखेंगे सत्रह नौ सौ छप्पन आ चुके हैं, अब डेढ़ सौ पॉइंट रह गए हैं। तो पहला टारगेट जो है, जो अभी भी लोग हमसे पूछ रहे हैं, तो वो है अठारह एक सौ। जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं, हमारी वीडियो देख रहे हैं, वो उसको अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। और दूसरा जो टारगेट है वो मैं आपको बता देता हूँ, वो है यहाँ पे अठारह पाँच सौ। अब इसमें ये गलती मत करना कि आप कल अठारह हज़ार पाँच सौ की कॉल खरीद लो, वो भी वीकली एक्सपायरी की, तो भाई वो फिर गलत एनालिसिस होगी, उसके लिए फिर मैं इसमें मैं कोई जिम्मेदार नहीं रहूँगा। आप कोशिश ये करिए कि डिप पे बाय करें, और मैं आपको हर डे बोल रहा हूँ कि जब भी मार्केट में आपको डिप मिले तो आप हमेशा बाय करके चले, आपको मार्केट कुछ ना कुछ दे के जाएगा, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो मेरे हिसाब से जो निफ्टी है हमेशा बुलिश रहेगा, अठारह हज़ार पाँच सौ जाएगा। और उसके बाद तो एक बड़ी तेजी मार्केट में आनी बाकी है और मैं आपको अभी से लेवल दूंगा तो फिर बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो बेटर ये है कि आप स्टेप बाय स्टेप चले और निफ्टी और बैंक निफ्टी में इसी तरीके से काम करें। अब यहाँ से मैंने आपको निफ्टी के बारे में तो बताया, अब मैं आपको बैंक निफ्टी का चार्ट आपको दिखाना चाहूँगा। अब बैंक निफ्टी का चार्ट हम यहाँ पे देखते हैं और मैं आपके सामने बैंक निफ्टी दिखा देता हूँ। अब बैंक निफ्टी भी सिम, सिम यही है, क्योंकि बैंक निफ्टी में भी अगर आप देखेंगे तो बैंक निफ्टी में भी सेम टू सेम फ्लैग का ब्रेकआउट देखने को मिला है और ये अड़तीस हजार पे हमने बोल दिया था भाई खरीद लो इसे और ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और बैंक निफ्टी का जो टारगेट है हम ऑलरेडी आपको जो दे रहे हैं यहाँ पे देखेंगे वो है चालीस हजार छह सौ के आसपास का। बैंक निफ्टी जो है मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ यहाँ पे, बैंक निफ्टी का जो टारगेट इसमें आएगा, बैंक निफ्टी का जो टारगेट आएगा वो आएगा चौदह हजार छह सौ के आसपास का। और इसको भी हम बोल रहे हैं भाई डिप पे बाय करो कि चलो अगर कोई भी गिरावट आती है तो बाइंग करेंगे तो अच्छा पैसा बना सकते हैं। दूसरा इसमें कुछ और चीज़ें भी हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा, वो क्या है, वो ये है कि अगर इसका हम अवरली का चार्ट देखते हैं, यहाँ पे अवरली का चार्ट हम इसका देखेंगे और इसको थोड़ा सा मिनिमाइज करेंगे और इसमें अगर ट्रेंड लाइन का आ, को यूज़ करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे बार बार लगातार ये ट्रेंड लाइन के सपोर्ट पे काम करा रहा है। और आपको जब भी उनतालीस हज़ार तीन सौ चार सौ के आसपास मिलेगा तो बाइंग करके चलिए। तो यहाँ पे ये देखेंगे ये एक ट्रेंड में चल रहा है, ये देखेंगे ये ट्रेंड में चल रहा है, तो इसी ट्रेंड में ये क्या काम करा रहा है। और बाजार को ये मत सोचिएगा कि भाई इसका जो अप ट्रेंड है वहां पे उसका रजिस्टेंस में सेल कर देंगे, नहीं, आप हमेशा बाइंग करके चले, डिप पे मिलेगा तो बाइंग करके चले, बाजार में तेजी रहेगी। आप इसका कोई भी टाइम टाइम फ्रेम का चार्ट देख सकते हैं, चाहे आवरली का चार्ट देखें, चाहे फोर आवरली का चार्ट देखें, सब में एक बड़ी तेजी मार्केट में लग रही है। मार्केट लगातार अगर आप देखेंगे मार्केट को लगातार अपने हाइस पे हाइस यहाँ बना रहा है। तो यहाँ पे देखेंगे मार्केट लगातार अपने हाइस पे हाइस बनाता हुआ जा रहा है और डेली हायर हाई मार्केट में बनते जा रहे हैं। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है बाइंग के लिए और मुझे लगता नहीं है मार्केट गिरेगा। हालांकि काफ़ी ऐसे लोग हैं अभी भी बोल रहे हैं कि भाई बाजार गिर सकते, कभी भी आप देखेंगे मार्केट गिरेगा क्योंकि नेगेटिव डाइवर्जेंस है। मैं मानता हूँ नेगेटिव डाइवर्जेंस है, मगर नेगेटिव डाइवर्जेंस कब काम करते हैं हमने आपको कोर्स में पढ़ाया है, अपने स्पेशल कोर्स में आपको बताया कि भाई डाइवर्जेंस काम करेंगे जब कोई डबल टॉप पैटर्न बनेगा या फिर कोई डबल बॉटम पैटर्न बनेगा, उसमें आप पॉजिटिव या नेगेटिव डाइवर्जेंस का यूज करके बड़ा मुनाफा कर सकते हैं। उससे पहले अगर आप जबरदस्ती के डाइवर्जेंस देख के आप काम करेंगे तो वो एनालिसिस भी आपकी खराब हो सकती है। अगर आपको बहुत अच्छी तरीके से सीखना है इसे डाइवर्जेंस को तो फिर आप क्या कर सकते हैं, हमारा ऑनलाइन कोर्स कर सकते हैं, वहाँ पे हमने इसको बहुत अच्छी तरीके से डिटेल में समझाया है। अब जल्दी जल्दी से एक स्टॉक के बारे में और चर्चा करना चाहेंगे, I C I C I bank. I C I C I bank में आज बना था ट्रिपल टॉप पैटर्न, हमने आज आपको यहाँ पे शॉर्ट कराया था, कैसे वो मैं आपको बताता हूँ। और देखो कितना सही पैसा आज हमारा आई सी आई सी I bank में भी बना। यहाँ पे देखेंगे कि फर्स्ट टॉप बना था ये, यहाँ से ये फिर सेकंड टॉप बना था और फिर ये थर्ड टॉप बना था। तो हमने आज आपको यहाँ पे शॉर्ट करा दिया था, कितने पे आई सी आई सी I bank को कराया था यहाँ पे देखेंगे, और लोगों को प्रॉफिट बुक भी कराया आज हमने, ठीक है। आई सी आई सी आई बैंक कराया एट एटी फोर पे, भाई सेल कर दो यहाँ पे। और इंट्राडे में हमने तो जो हमारा टेलीग्राम चैनल है, एग्जैक्टली मैं आपको दिखाना चाहूँगा, या फिर एक काम करता हूँ पहले इसको समझा देता हूँ फिर टेलीग्राम चैनल भी दिखाऊंगा। ये हमारा जो प्राइवेट टेलीग्राम चैनल है उसमें सेल करा के एट डबल सेवन पे बुक भी करा दिया था और लिख दिया था कि भाई प्रॉफिट बुक कर लो अब अपना। और तो यहाँ से अगर आपको सेवन पॉइंट्स मिले थे किसमें, आई सी आई सी आई बैंक में, तो कम नहीं है, ठीक है। अगर आपने फ्यूचर शॉर्ट किया होता तो पैसा कमाते, ऑप्शन बाय किया होता, पुट बाय की होती तो पैसा कमाते, अगर आपने कैश मार्केट में भी शॉर्ट किया होता तो पैसा कमाते, बट उसके बाद एक तेजी आ गई। अगर बात करें कि अब यहां से क्या हो सकता है आई सी आई सी आई बैंक में, तो मैं कहना चाहूंगा हालांकि अभी भी आई सी आई सी आई बैंक जो है वो काम करा रहा है यहाँ पे इस तरीके से। मुझे लग रहा है कि कल थोड़ी बहुत गिरावट आ सकती है, बट कल मार्केट ओपनिंग का वेट करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे क्या है, नेगेटिव डाइवर्जेंस है। और मैंने क्या बोलता है, डबल टॉप ट्रिपल टॉप पे नेगेटिव डाइवर्जेंस बहुत अच्छी तरीके से काम करते हैं। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि कल अगर आठ सौ चौरासी पचासी के आसपास मिलेगा, eight eighty four eighty three मिलेगा, तो मैं भैया सेल करके चलूंगा और वहां से मेरा टारगेट एट सेवेंटी सेवन का नहीं होगा, वहां से मेरा टारगेट होगा एट सेवेंटी टू के आसपास का, क्योंकि फिर वहां से जो पूरा प्रीवियस जो लो है वो भी कट के नीचे आएगा, तो वहां से एट सेवेंटी टू के आसपास आपको आई सी आई सी आई बैंक मिल सकता है। तो इस एनालिसिस पे काम करेगा, बट दोस्तों वेट करिएगा हमारे टेलीग्राम चैनल का, हमारे टेलीग्राम चैनल पे इस तरीके का मैसेज आपको आएगा, क्योंकि बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन टेलीग्राम चैनल पे आपको बता देंगे जब कोई पैटर्न बनेगा। अब ये देखेंगे हमारा प्राइवेट टेलीग्राम चैनल है और ये प्राइवेट टेलीग्राम चैनल हम देते हैं सिर्फ और सिर्फ कोर्स के स्टूडेंट को। तो यहाँ से देखेंगे कि हमने ये मैसेज करा था आई सी आई सी आई बैंक में और लिख दिया था कि सेल कर सकते हैं। मैं एग्जैक्टली यहाँ पे बताता हूँ, ये देखिएगा, तो ये मैसेज हमारा आया था आई सी आई सी आई बैंक में, आ, क्योंकि देखो हम सिर्फ ऐसे बोलते नहीं है, करके दिखाते हैं। ये देखेंगे यहाँ पे eight eighty three eighty five चल रहा था, आठ सौ चौरासी रुपये मान के चलिए। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो उसके बाद आई थी गिरावट और हमने आपको बुक भी कराया था। हमारा जो प्राइवेट टेलीग्राम चैनल है उसमें हम बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशंस भी देते हैं, तो लिख दिया था यहाँ पे आप देखेंगे तो लिखा था इंट्राडे सेल स्टॉप लॉस। अगर आप देखेंगे स्टॉप लॉस eight eighty six point eighty का लिखा था और उसके बाद हमने आपको आई सी आई सी आई बैंक बुक भी करा दिया था। यहाँ पे देखेंगे तो आई सी आई सी आई बैंक को हमने आपको बुक भी कराया था। ये देखेंगे ये ये क्या है, हमने बुक कराया था I C I C I medal of eight seventy seven point fifty book your profit, तो ये मैसेज किया था। बट ये जो चैनल है हमारा है प्राइवेट टेलीग्राम चैनल, ये सिर्फ हमारे कोर्स के स्टूडेंट्स को मिलता है। ये है तो फ्री, बट मिलेगा किसको, हमारे कोर्स के स्टूडेंट्स को। यहाँ पे हम क्या करते हैं, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन भी दे देते हैं कि कब बाय करना है कब सेल करना है। बेसिकली लर्निंग के साथ साथ अर्निंग कर सकते हैं इस ग्रुप में। ज़्यादा से ज़्यादा चार्ट्स भेजते हैं जिससे आप ज़्यादा से ज़्यादा टेक्निकल एनालिसिस सीख पाए, और इस तरीके की जो हमारी तरफ से हल्की फुल्की टिप मिल जाती है उसका बेनिफिट उठा के आप मुनाफा भी कर सकते हैं। यानी कि जो आप कोर्स लेते हैं उसकी जो कमाई है आपको एक कॉल पे या फिर एक रिकमेंडेशन पे भी मिल जाती है।
तो ये चीज़ें हैं। अब आज की वीडियो में बताने के लिए काफ़ी कुछ था, बट मैं आपको कहना चाहूँगा कि मैं थोड़ा सा ऑप्शंस के बारे में बताना चाह रहा था, बट ऑप्शंस में बताने के लिए बेटर ये रहेगा कि कल की वीडियो में हम आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में समझाएं, और कल की वीडियो में मैं थोड़ा सा ऑप्शंस के बारे में बताऊंगा कि कैसे आप बाइंग सेलिंग कर सकते हैं। बट अभी ऑप्शंस के बारे में बताने के लिए सिर्फ मेरे पास ये है कि कोशिश आप ये करिएगा कि अगर मान लो कल मार्केट आपको थोड़ा सा बुलिश लगता है कि भाई कल मार्केट थोड़ा बुलिश हो सकता है, वो रिकमेंडेशन तो आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे है। तो कोशिश करिएगा कि एट the money पे काम करिएगा, और एट the money पे काम करने के लिए ज़्यादा एनालिसिस करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसका डेल्टा क्या है पॉइंट फाइव है, डेल्टा क्या है इसका पॉइंट फाइव है। आप इसको आप कई काफ़ी लोग बोलते हैं कि भाई इसमें आप ना ओपन इंटरेस्ट देख लो, ओपन इंटरेस्ट में कहीं पुट की पुट रेशो बढ़ रहा है, या फिर आप कि यहाँ पे कॉल राइटिंग हो रही है ज़्यादा, इतना ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि देखो अगर आप ओवर एनालिसिस करेंगे तो एनालिसिस पैरालिसिस हो जाएगी। आप अपना सिर्फ और सिर्फ Technicalanalysis पे फोकस करो और उसके बिहाफ पे आप ऑप्शंस देखो और ट्रेड मार दो। आप ज़्यादा जाओगे कि भाई उसमें पुट राइटिंग कितनी हो रही है, कॉल राइटिंग की हो रही है, क्योंकि ओपन या अगर आप बात करेंगे ओपन इंटरेस्ट चेक करेंगे कि कितनी पोजीशन फंसी हुई है, तो ये भी कई बार ना चेंज होती रहती है। दूसरी चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, जो यहाँ पे जो ऑप्शन चेन है, ऑप्शन चेन का जो डेटा है, काफ़ी लोग कहते हैं ऑप्शन चेन का डेटा भी देखना जरूरी है, हालांकि जरूरी है, बट वो भी काफ़ी हद तक क्या चेंज होता रहता है, तो वो फिक्स नहीं रहता। तो इतना इजी मतलब ऐसा नहीं है, आपको सिर्फ बेसिक चीज़ें ऑप्शन की पता होनी चाहिए, उसकी स्ट्रेटेजीज पता होनी चाहिए, थोड़ा बहुत ग्रीक्स के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, उसके बाद आपको Technicalanalysis देख के ट्रेड करना है। ज़्यादा इसमें कुछ करने की क्या है ज़रूरत नहीं है। फिर से मैं कहना चाहूँगा, नहीं तो क्या होगी, एनालिसिस पैरालिसिस इसमें हो जाएगी। अब मैं आपको डायरेक्टली लेके जाऊँगा यहाँ पे स्क्रीन पे, और आपको कहना चाहूँगा कि अगर आपको इस तरीके का Technicalanalysis सीखना है, तो काफ़ी लोगों के मैसेजेस आ रहे थे, कह रहे थे कि भाई हमें भी टेक्निकल सिखाओ, हमें भी इस तरीके का Technicalanalysis सीखना है, और मैं चाह रहा हूँ कि सबकी accuracy seventy to eighty percent हो, तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करिए chart analysis dot co dot in, वहाँ पे आप हमारा Technicalanalysis का कोर्स ले सकते हैं। सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे का है, ट्वेंटी एट वीडियोज़ है, टेन आवर्स का कोर्स है, टेन आवर्स का कोर्स है, जिसमें candlestick, chart pattern, indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का कॉम्बिनेशन, डिमांड सप्लाई, साइकोलॉजी सिखाई जाती है। कहना चाहूंगा कोर्स काफ़ी ज़्यादा एडवांस है, इसमें आपको कब बाय करना है, कब सेल करना है, क्या स्टॉप लॉस होगा, क्या टारगेट होगा, स्टॉक का सिलेक्शन कैसे करते हैं कि भाई कौन से स्टॉक में पैसा मेरा बन सकता है, ये सारी चीज़ें आपको सिखाई जाएगी। साथ साथ इसमें हमारा प्राइवेट टेलीग्राम चैनल मिलेगा जिसमें बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन देते हैं, वीकेंड की मास्टर क्लास मिलेगी। साथ साथ कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, मुझे कॉल कर सकते हैं या फिर आप व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी फैसिलिटी आपको हमारी तरफ से मिलेगी। बाकी हमारा ऑप्शन का कोर्स है, जिसमें उनसठ वीडियोस पंद्रह आवर्स का कोर्स है। इसमें आपको बताना चाहूँगा कि इसमें ऑप्शन चेन आपको मिलेगा, ऑप्शन ग्रीक सीखने को मिलेगा और इसके साथ साथ स्ट्रेटेजीज होंगी, उसके पे ऑफ्स होंगे, ये आप ले सकते हैं जो कि ग्यारह हज़ार का है। और ये अलग अलग लेंगे तो आपको पड़ेगा उन्नीस हज़ार का। बेटर ये रहेगा सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आप हमारा कॉम्बो ले लो, यानी कि टेक्निकल प्लस ऑप्शन का कोर्स परचेज कर सकते हैं। मैं कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर आप accuracy seventy to eighty percent करना चाहें तो ये आप कोर्स परचेज कर सकते हैं और सपोर्ट आपको हमारा लाइफ टाइम के लिए मिलेगा। साथ साथ दो ब्रोकर के लिंक है नीचे, अगर दोनों में से किसी में डीमैट अकाउंट ओपन करेंगे तो वीकेंड की मास्टर क्लास साथ साथ टेन थाउजेंड की वर्थ की ई बुक्स भी आपको दी जाएगी।
तो दोस्तों आज हमने आपको निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स दिए हैं, साथ साथ आपको कुछ ऑप्शंस के बारे में बताया है कि कैसे ऑप्शंस में ट्रेड बना सकते हैं और बाकी जो स्टॉक की रिकमेंडेशंस होती है वो तो हमने आज की वीडियो में आपको दी ही है। तो कैसी लगी आपको वीडियो, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। तो आशा करूंगा वीडियो आपको पसंद ही आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को आप हमारे सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।